राजनीती में इमानदार और शरीफ निताओं की कमी है, एगरी कल्चर में प्रॉब्लम्स है, बेरोजगारी का इशू है, पॉल्यूशन एक मेजर समस्या है, सभी प्रॉब्लम्स को हाइलाइट करते रहना होगा, जो भी सरकार हो उनसे जवाब मांगते रहना होगा, मैं एक देश देखना चाहता हूँ, एक ऐसी दुनिया देखना चाहता हूँ, जहाँ पर हर इंसान साफ हवा में सास ले, साफ पानी पिये, हर इंसान को उपर उठने का मौका मिले, कोई भेदभाव ना हो, कोई अन्याय ना हो, किसी की आवास को नीचे दबाया ना जाए, एक ऐसी सोच है तो. फिर कई वीडियोज में मैंने बताया है कि हमें वोकल फॉर लोकल को एक जुमले की जगे हकीकत बनाना होगा. कोशिश करें खाने का समान जितना सीधा किसान से खरीदा जा सके उतना ही बहतर है. इसी तरीके से करें. टीचर्स बच्चों को अच्छे से पढ़ाएं. हर एक आई-स ओफिसर रॉब जाडने के वजाए खुद को जन सेवक की तरह देखें. इमानदारी से जनता के लिए काम करें. पुलीस वाले क्राइम को रोकने के लिए अगर आप एक रेस्टरेंट या धाबा चलाते हैं तो लोगों को हेल्दी और टेस्टी खाना के लाएं ताकि लोगों की सेहत का नुकसान ना हो और उन्हें मजा भी आए और देश का हैपिनेस इंडेक्स भी बढ़े. सभी लोग अगर अपना प्रोफेशन देश में इमानदारी से करने लगे तो देश अपने आप स्वर्ग बन जाएगा और ये काम हम में से हर किसी को करना होगा. आगे आने वाले वीडियो के लिए मेरे पास बहुत सारे प्लैंस हैं उनकी बात टाइम आने पर इसकस करेंगे लेकिन अभी के लिए शंकर शेलिंदर के द्वारा लिखी गई कुछ पंक्तियां मैं आपके साथ छोड़ना चाहूंगा. धन्यवाद और जैहिंत जिन्दगे की जीत मेरे पीन कर अगर कहीं है ज़र्ग तो गतारना जमीन पर तो जिन्दगाए बूरी है आग पेट की बुरे है दिल के दाग ये न दब सकेंगे एक दिन बनेंगे इंकलाब ये बुरी है आग पेट की बुरे है दिल के दाग ये नदब सकेंगे एक दिन बनेंगे इंकलाब ये गिरेंगे जुल्म के महल बनेंगे पिरनवीन गर अगर कही है सर्ग तो उतार ला जमीन पर तो जिन्दा है तो जिन्दगी की जीत में यकीन कर अगर कही है सर्ग तो उतार ला जमीन पर तो जिन्दा है